हेलो my dear friends, तो आज हम बात करेंगे क्लास नाइन्थ जियोग्राफी का चैप्टर नंबर टू, जिसका नेम है Physical Features of India. तो इस वीडियो के अंदर आज हम बात करने वाले हैं इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन के बारे में। तो इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन के अंदर कुछ भी नहीं है, बस हम ये सब कुछ देखने वाले हैं कि हम इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ेंगे। तो पहले तो हम इस चैप्टर के नेम के ऊपर जाते हैं कि इस चैप्टर के नेम से हमें क्या समझ में आता है। मतलब Physical Features of India, India के अंदर कित-, जित-, कौन-कौन से Physical Features हैं। अब फिजिकल क्या होता है, मतलब जिसे हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो वो क्या होते हैं फिजिकल, वो फिजिकल उसका मतलब होता है फिजिकल। और फिजिकल फीचर्स मतलब इंडिया के अंदर तरह तरह के Physical Features हैं, जैसे प्लेट्यूज है, प्लेन्स है, माउंटेन्स है और डेजर्ट्स है, आइलैंड है। तो ये सब कुछ क्या है, Physical Features हैं। तो बेसिकली इस चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे कि जो थ्योरी है प्लेट्स की, अब ये जितने भी Physical Features बनते हैं ना, ये प्लेट्स के कारण ही बनते हैं। तो कुछ प्लेट्स की थ्योरी है जो कि हम हमारे इसी वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो प्लेट्स के हम थ्योरी देखेंगे और बाद में देखेंगे कि जो हिमालयाज है वो कैसे बनते हैं। हिमालय से पहले हम ये पहले तो हम देखेंगे कि जो प्लेट टेक्टोनिक्स है उनकी क्या थ्योरी है, कैसे माउंटेन्स वगैरह बनते हैं। और बाद में हम देखेंगे कि जो इंडिया है वो जो हम लैंड बाउंड्री देखते हैं इंडिया की, वो बनी कैसे है, मतलब इंडिया जो है वो कैसे बना है। और बाद में हम देखेंगे कि हिमालयन माउंटेन कैसे बने हैं, हमारे नदर्न प्लेन्स कैसे बने हैं, प्लेट्यूज कैसे बने हैं। और बाद में हम इंडिया के Physical Features के बारे में पढ़ेंगे कि जो माउंटेन्स है वो कौन-कौन से हैं, शिवालिक, हिमाद्री, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे। हम प्लेट्यूज के बारे में पढ़ेंगे, डेजर्ट के बारे में पढ़ेंगे, आइलैंड के बारे में पढ़ेंगे। तो ये सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं हमारे इस चैप्टर के अंदर। और बाद में हम देखेंगे कि ये जितने भी Physical Features हैं उनकी हमारी लाइफ के अंदर इम्पोर्टेंस क्या है, वो किन-किन चीज़ों को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो ये सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं हमारे इस चैप्टर के अंदर। किस चैप्टर के अंदर? Physical Features of India के अंदर। Physical Features मतलब जितने भी फीचर्स होते हैं, माउंटेन्स, प्लेट्यूज, ये सब क्या है, Physical Features है। और हम इंडिया के कंटेक्स्ट में देखेंगे कि इंडिया के अंदर कौन-कौन से Physical Features है और हम उनका डीपली एक्सप्लेनेशन भी देखने वाले हैं। तो हमने इंट्रोडक्शन की बात कर ली, अब हम बात करेंगे थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स की। तो अब हम बात कर लेते हैं थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स कि जो प्लेट टेक्टोनिक्स है उनकी क्या थ्योरी है, प्लेट टेक्टोनिक्स से होता क्या है। तो earth crust is divided into seven major and minor plates. तो पहले हम अर्थ के बारे में कुछ समझ लेते हैं। तो जो अब हम समझेंगे वो हमने पहले भी समझा है। जैसे मान लो ये हमारी अर्थ है, तो अर्थ के ऊपर क्या होती है, अर्थ की क्रस्ट होती है। तो ये क्या होती है, ये अर्थ की क्रस्ट होती है। तो ये पूरी क्या है, इसकी क्रस्ट है। अब सबसे ऊपर तो क्या होती है? अर्थ की क्रस्ट होती है। और अर्थ की क्रस्ट के नीचे क्या होता है? मैग्मा होता है। तो ये ये पूरा क्या हो गया? मैग्मा हो गया। तो ये क्या है? मैग्मा। और फिर मैग्मा के अंदर क्या होता है? मैग्मा के अंदर कोर होता है। तो ये जो सर्किल है छोटा सा, ये क्या हो गया? कोर। तो अर्थ की क्रस्ट क्या होती है? जो अर्थ का सबसे ऊपर वाला एरिया होता है वो क्या होता है? अर्थ की क्रस्ट होती है। और अर्थ की क्रस्ट के अंदर क्या होता है? मैग्मा होता है। और मैग्मा के अंदर क्या होता है? कोर होता है। तो अर्थ की जो क्रस्ट है वो सेवन मेजर और छोटे छोटे माइनर प्लेट्स के अंदर जो है वो डिवाइडेड है। तो जैसे मान लो ये पूरी क्या है? अर्थ की क्रस्ट है। तो अर्थ के क्रस्ट के अंदर क्या है? कुछ छोटी छोटी दरारें हैं। तो दरारों के अंदर क्या, जैसे छोटी छोटी क्या है, ऐसे दरारें हैं। तो इसके अंदर क्या इसके, इससे का, इसका रीज़न क्या है, मतलब ये जो दरारें हैं इनसे होता क्या है बाद में? तो इन दरारों के कारण क्या होता है कि अलग अलग प्लेट्स बन जाती है। जैसे इतनी जो है वो एक अलग प्लेट बन गई, फिर ये अलग प्लेट बन गई, तो ये अलग अलग प्लेट बन जाती है। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि जो अर्थ की क्रस्ट होती है उसके ऊपर बहुत सारी छोटी छोटी दरारें होती है और इन्हीं दरारों के कारण बाद में जो दरारें होती है, एक छोटा सा बीच में गैप होता है और इसके कारण क्या होता है कि सभी जितनी भी प्लेट्स होती है वो अलग अलग हो जाती है। तो सात तो बड़ी प्लेट है और भी छोटी छोटी प्लेट्स होती हैं। These plates are continuously floating on magma. अब दिखती बात है कि ये जो प्लेट्स हैं ये किस कहाँ पे है? ये अर्थ की क्रस्ट के ऊपर है और अर्थ के क्रस्ट के नीचे क्या है? मैग्मा है। तो जो मैग्मा है वो सेमी लिक्विड स्टेट में है, मतलब वो लिक्विड भी नहीं है पूरी तरह से और वो सॉलिड भी नहीं है, वो सेमी लिक्विड है। तो ये जितनी भी क्रस्ट होती है, जितनी भी प्लेट्स होती हैं, ये ये क्या करती है, ये मैग्मा के ऊपर फ्लोट करती रहती है। जैसे ये क्या है? सेमी लिक्विड है और सेमी लिक्विड के ऊपर क्या होगा, ये जितनी भी क्रस्ट है, जितनी भी प्लेट्स हैं वो फ्लोट करती रहेगी। लिक्विड के ऊपर क्या होता है, चीज़ें फ्लोट होती है। तो ये सेमी लिक्विड है, इसके ऊपर क्या होंगे, ये जितनी भी प्लेट्स है वो फ्लोट करती रहेगी। तो ये फ्लोट करेगी। Due to this movement various changes occur. और इसी फ्लोटिंग के कारण पहले तो क्या है, अर्थ की क्रस्ट है उसके अंदर बहुत सारी दरारें हैं, इसके कारण क्या होता है कि जो प्लेट्स होती है वो अलग अलग हो जाती हैं। तो ये जितने भी प्लेट्स होते हैं ये मैग्मा के ऊपर तैरती रहती है और इन्हीं ये जब ये मूवमेंट होता है तो इसके कारण बहुत सारे चेंजेस भी होते हैं। अब वो कौन से चेंजेस हैं? तो थ्री मेन प्लेट करंट, तो तीन मेजर चेंजेस होते हैं, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? प्लेट करंट बोलते हैं। एक है कन्वर्जेंट, एक है कन्वर्जेंट प्लेट, दूसरी है डाइवर्जेंट प्लेट और तीसरी है ट्रांसफॉर्म बाउंड्री। अब हम क्या करते हैं, इन्हें समझते हैं। पहला क्या है? Convergent plate.
तो इसके कारण क्या होता है, फोल्डिंग होता है। फोल्डिंग क्या होता है, मतलब कोई चीज़ें फोल्ड हो रही है। तो जैसे मान लो ये एक प्लेट है और ये दूसरी प्लेट है, तो इनकी फोल्डिंग कैसे होगी, ये ऐसे फोल्डिंग होगी इनकी, या तो ये फोल्डिंग ऊपर की तरफ होगी या नीचे की तरफ होगी। तो यही फोल्डिंग का मतलब होता है। तो कन्वर्जेंट करंट के अंदर क्या होता है कि या तो फोल्डिंग होती है या फॉल्टिंग होती है, या तो फोल्डिंग ऊपर की साइड होगी या नीचे की साइड होगी। तो जैसे मान लो ये दो प्लेट्स हैं, ये क्या, इनका क्या हुआ, कन्वर्जेंट हुआ, तो कन्वर्जेंट प्लेट हो गया, इन दोनों का कन्वर्जेंट हुआ तो क्या हुआ, ये फोल्ड हो गई। या तो ऐसे फोल्ड होंगी ये, और अगर ये ऐसे फोल्ड होंगी तो क्या होगा, माउंटेन्स बनेंगे, या फिर ये नीचे फोल्ड होगी। तो जब ये नीचे फोल्ड होगी तो कहाँ पे जाएगी, नीचे क्या है, पाताल तो है नहीं, नीचे तो मैग्मा है, क्रस्ट के नीचे क्या होता है, मैग्मा होता है। तो बाद में जितनी भी क्रस्ट होगी ये पिघल जाएगी और बाद में वो किसके फॉर्म में निकलेगी, वो वॉल्केनो से लावा के फॉर्म में निकलेगी। तो अगर ये जितनी भी प्लेट्स हैं ये ऊपर फोल्ड होगी तो माउंटेन्स बनेंगे, और ये नीचे फॉर्म, नीचे फोल्ड होगी तो क्या होगा, ये नीचे मैग्मा के अंदर जाएगी, मैग्मा के अंदर जाने के बाद में ये पिघल जाएगी और बाद में मैग्मा के बढ़ने के कारण क्या होगा कि वो वॉल्केनो के अंदर से लावा के फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे। तो कन्वर्जेंट करंट हमने देख लिया। फिर क्या होता है, डाइवर्जेंट प्लेट। अब ये डाइवर्जेंट प्लेट क्या होता है, तो इसे अब हम समझ लेते हैं। तो डाइवर्जेंट प्लेट के अंदर क्या होता है कि ये एक प्लेट है और ये दूसरी प्लेट है, इन्हें ऐसे कर लेते हैं। तो ये इसके अंदर दो प्लेट है, एक इधर वाली प्लेट है और एक इधर वाली। अब नीचे से क्या होता है कि नीचे से मैग्मा से कन्वेंशनल करंट आते हैं, तो ये नीचे से ऐसे कन्वेंशनल करंट आते हैं। जैसे जो चाय होती है वो, या फिर गर्म पानी ले लेते हैं। जब गर्म पानी गर्म पानी को हम उबालते हैं तो क्या होता है, उसकी वेपर्स बनती है और वो वेपर्स क्या होती है, बाद में डाइवर्ज हो जाती है, वो सबमर्ज हो जाती है। तो वही यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे दो प्लेट्स हैं, दो प्लेट्स हैं और नीचे से मैग्मा से कन्वेंशनल करंट निकल रहे हैं, और जो कन्वेंशनल करंट है वो ऊपर की तरफ जाएंगे और ऊपर डाइवर्ज हो जाएंगे। तो जब वो ऊपर जाके डाइवर्ज हो जाएंगे तो ये जो जितने भी प्लेट्स हैं वो अलग-अलग हो जाएगी। जैसे मान लो कि ये दो, ये दो प्लेट्स हैं, तो नीचे से क्या आ रहा है, कन्वेंशनल करंट आ रहे हैं, तो ये क्या होगी बाद में डाइवर्ज हो जाएगी, मतलब ये दोनों अलग-अलग हो जाएंगी। और जब ये दोनों अलग-अलग कैसे होंगी, ये एक प्लेट ऐसे, ये दूसरी प्लेट ऐसे, तो दोनों अलग-अलग ऐसे ही होंगी। तो बीच में जो जगह बनेगी उसे हम क्या बोलते हैं, रिफ्ट वैली। तो यहाँ पे रिफ्ट वैली बन जाएगी। फोल्डिंग से क्या बना, जब दो प्लेट्स फोल्ड हुई या तो माउंटेन्स बना, अगर वो नीचे फोल्ड होंगे तो अर्थक्वेक, अर्थक्वेक बन जाएगा।
और जब फॉल्टिंग होती है डाइवर्जेंट प्लेट्स के अंदर क्या होता है कि ये जितनी भी प्लेट्स होती हैं ये पहले थोड़ी बहुत जुड़ी हुई रहती है और जब नीचे से कन्वेंशनल करंट आता है तो बाद में ये प्लेट्स जो है वो अलग-अलग हो जाती है और इनकी जो जगह, बीच में जो जगह होती है उसे हम क्या बोलते हैं, रिफ्ट वैली बोलते हैं। तो ये क्या है, ये रिफ्ट वैली, ये बीच की जो जगह है इसे हम रिफ्ट वैली बोलते हैं। और बाद में क्या होता है, इस रिफ्ट वैली से या तो रिवर फ्लो हो जाती है, तो ये सब कुछ रिफ्ट वैली के अंदर होता है। फिर क्या है, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री। अब हमने देखा था कि एक इधर से प्लेट आ रही थी, एक इधर से प्लेट आ रही थी, तो ये क्या हो गई बाद में ऊपर डाई, या बाद में क्या बन गई, माउंटेन्स बन गए। लेकिन कुछ जो प्लेट्स होती है वो ऐसे हॉरिजॉन्टली भी मूव करती है, ऐसे इस तरह से वो दोनों हॉरिजॉन्टली मूव करती है। जैसे ये दो प्लेट्स हैं, ये एक तो ऐसे भी मूव करेगी और एक ये ऐसे भी मूव करेगी। तो इससे क्या होगा, जब ये ऐसे मूव करेगी तो यहाँ पे दोनों प्लेट्स का जो एरिया है वो हिलने लगेगा, तो नीचे क्या होगा, वाइब्रेशन होगा। तो जैसे ये मूव करेगी तो नीचे क्या होगा, वाइब्रेशन होगा, और वाइब्रेशन के कारण क्या होगा कि जो अर्थक्वेक है वो आ सकता है। तो नीचे वाइब्रेशन होगा और उसी वाइब्रेशन के कारण क्या होता है, अर्थक्वेक आ जाता है। तो ये हमने समझ लिया theory of plate tectonics. Plate tectonics की हमने थ्योरी समझ ली कि कैसे जो माउंटेन्स होते हैं, जो रिवर्स होती हैं वो कैसे फ्लो करती है। रिवर कहाँ पे फ्लो करेगी, रिफ्ट वैली के अंदर। माउंटेन कैसे बनते हैं, फोल्डिंग के अंदर, फोल्डिंग से दो प्लेट्स आती है वो दोनों फोल्ड हो जाती है। और नीचे वॉल्केनो कैसे इरप्ट होता है, जब वो फोल्ड होती है लेकिन नीचे के साइड, नीचे की साइड वो फोल्ड होगी, कहाँ पे जाएगी, मैग्मा के अंदर। मैग्मा के अंदर क्या होगी, वो पिघल जाएगी और वो जो मैग्मा है वो बाद में वॉल्केनो से लावा के रूप में बाहर निकलेगा। और ट्रांसफॉर्म बाउंड्री के अंदर क्या होता है कि जितनी भी प्लेट्स होती है वो हॉरिजॉन्टली मूव करती है, और जब वो हॉरिजॉन्टली मूव करेंगी तो नीचे से वाइब्रेशन होगा और वाइब्रेशन के वाइब्रेशन के कारण क्या होगा, अर्थक्वेक आ सकता है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि माउंटेन्स और ये जितने भी अर्थक्वेक वॉल्केनो ये क्यों होते हैं, क्योंकि नीचे जितनी भी ये पूरी थ्योरी किसकी है, ये प्लेट टेक्टोनिक्स है, ये सारा खेल प्लेट टेक्टोनिक्स का ही होता है। अब ज़्यादातर एक do you know fact क्या है कि जितने भी ज़्यादातर वॉल्केनोज होते हैं वो जैसे ये सेवन प्लेट्स हैं, तो एक बार हम इसको इरेज कर देते हैं। तो जैसे मान लो ये क्या है, अर्थ की क्रस्ट है, अर्थ की क्रस्ट के अंदर सेवन जो है वो मेजर क्रैक्स हैं, तो ये सेवन क्या है, मेजर क्रैक्स है, तो इन्हें हम बना देते हैं। तो one two three four five six seven, तो ये सेवन हमने मेजर क्रैक्स बना दी। अब क्रैक्स के बीच में जो बीच में जो जगह है वो क्या है, थोड़ी ऐसे वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। अगर मान लो कोई एक प्लेन एरिया है, उसके अंदर कोई भी क्रैक नहीं है, तो अगर उसके अंदर कोई क्रैक नहीं होगा तो वो एरिया स्ट्रॉन्ग होगा। जैसे मान लो एक पेंसिल है, वो क्या है, उसको हमने तोड़ दिया है, तो वो वहाँ पे बीच में जहाँ से हमने उसको तोड़ा है वहाँ पे थोड़ा क्रैक डेवलप हो गया, और बाद में अगर आप उसको थोड़ा सा भी मारोगे तो क्या होगा, वो टूट जाएगी। तो वैसे ही यहाँ की जो, यहाँ का जो एरिया है वो थोड़ा क्या है, वीक है। तो ये जो कॉर्नर्स वाला एरिया है ये थोड़ा वीक है। तो जैसे ही मान लो, जैसे यहाँ पे कुछ अल, अलग होता है तो यहाँ वाला जो एरिया है वो थोड़ा वीक है। तो यहाँ पे अगर नीचे से ज़्यादा कन्वेंशनल करंट आ गए, हमने देखा था कि नीचे से क्या होता है, कन्वेंशनल करंट आते हैं, तो अगर ज़्यादा कन्वेंशनल करंट आ गए ज़्यादा, अब मैग्मा जो है, अगर मान लो नीचे बहुत ज़्यादा मैग्मा हो गया, अब वो मैग्मा कहाँ ना कहाँ से तो निकलने की कोशिश करेगा ही, तो वो मैग्मा कहाँ से निकलेगा, जहाँ पे उसको थोड़ी वीक जगह दिखेगी। तो वीक जगह कहाँ पे है, ये जो क्रैक्स हैं इन्हीं के पास है। तो यहाँ पे वीक जगह है ज़्यादा, क्रैक्स तो यहाँ पर ही है। तो बाद में यहाँ से क्या होगा, वॉल्केनो जो है वो इरप्ट हो जाएगा, क्योंकि मैग्मा को अंदर लग रहा था कि मैग्मा बहुत ज़्यादा हो गया था, अब मैग्मा को बाहर निकलना है। मैग्मा कहाँ से निकलेगा, जहाँ पे उसको जगह थोड़ी वीक दिखेगी। वीक जगह कहाँ पे है, इन्हीं क्रैक्स के अंदर है। तो इन्हीं यहाँ पे क्या है, वीक जगह है, और यहाँ से नीचे से वॉल्केनो जो है वो इरप्ट हो जाएगा। लेकिन कुछ वॉल्केनो जो है वो इस एरिया के अंदर भी डेवलप होते हैं। कुछ वॉल्केनो तो कहाँ पे ये जो मार्जिन है यहाँ पे आ जाते हैं, और कुछ वॉल्केनो बीच में भी आ जाते हैं, मतलब लैंड सरफेस के बीच में भी क्या होता है कि जो वॉल्केनो है वो इरप्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पे वॉल्केनो क्यों इरप्ट हुए, यहाँ का तो हमें समझ में आ गया कि यहाँ की जो जगह है वो थोड़ी वीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक दरार है। लेकिन यहाँ पे क्यों वॉल्केनो इरप्ट हुआ, तो हमने अभी भी देखा था कि सेवन तो क्या है, मेजर टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, और थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी दरारें भी हैं। तो एक सेवन तो बहुत बड़ी बड़ी दरारें हैं और एक छोटी छोटी दरारें भी हैं। तो वहाँ से भी कई बार क्या होता है कि जो अगर बहुत ज़्यादा मैग्मा हो जाता है तो बाद में वो वॉल्केनो के रूप में बाहर आ जाता है। तो हमने थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स जो है वो हमने समझ लिया। अब इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि जो इंडिया है वो कैसे बना, उसके अंदर इतने सारे Physical Features आए तो आए कहाँ से, और इंडिया की जो बाउंड्री है वो ऐसे क्यों बनी, नीचे ये वाला पार्ट क्यों बना, पेनिनसुलर पार्ट क्यों बना, तो वो सब कुछ हम हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं। If anybody have any type of doubt, any type of query, then please ask me in the comments. Thank you so much.